Hello friends, welcome to my nature, मैं हूँ Krishna, कैसे हैं आप सब लोग, मास्क बढ़िया तो चली स्टार्ट करते हैं, next lecture, lecture number 5, tannins तो आओ देखते हैं, क्या होते हैं हमारे पास tannins और उनके बारे में कुछ basic information जानने कोईश करते हैं तो वो tannins, उम्मीद कर रहा हूँ, पीछे के lectures पढ़ ली होंगे, समझ ली होंगे कि ये सब क्या है, नाम है, alkoholite किसी एक खास chemical का नाम है, ठीक है ना, tabinoid एक किसी खास chemical का नाम है, ठीक है ना, तो ओके, tannins क्या है, it is a complex organic, जा कह रहा है ये, it is complex, complex मतलब जटिल organic है, अंदर carbon containing है, non nitrogenous है, mark करेंगे, and derivative of polyhydroxy benzoic acid, इसे हम polyphenols भी कहते हैं, polyhydroxy benzoic acid, ठीक है, plant product, they have ability to precipitate protein, और इनके पास छमता होती है, ये protein को precipitate कर सकते हैं, तो ये इसके character आगे, ये कहलो की, ये कहलो की, ये इसकी definition हो गई है, ठीक है, they have high molecular weight, 500 से लेकर के, 2000 डालतन तक इनका weight होता है, अगर history में चेक करें हम लोग की कहां से, इनका नाम tannin कहां से पढ़ गया, तो tannin containing drugs are related to their tanning property, tanning property क्या होता है, that is their ability to transform fresh hides, hides होते हैं, गाय बैडों की जो भैसों की या कि चर्वी होते हैं, उपर खाल उतार ली जाती है, उसको hide कहते हैं, into imputricible leather, जो हम लोग ये जो हमारी खाल होती है, ये कैसी मुलायम सी है, हम लोग क्या करें हैं, जब tanning, ये जो tannins होते हैं, इसमें इसको dip करते हैं, तो ये क्या होता है, एकदम hard हो जाती है, नहीं आई बाद समझ में, समझो, अंडा देखा है, फोड़ो, अंदर liquid है, उबाल दो फिर, tight हो जाता है एकदम से हैं ना, तो वैसी tanning की property है, जो प्रोसेस है, एक मुलायम खाल को hard leather में बदलने की, that is called tanning, मुहीं से इसका नाम पढ़ गया, clear है, आओ देखें आगे, the consequence of tanning, is formation of bond between the collagen fiber, हमारे अंदर collagen fiber पाई जाते हैं, इसकिन में, तो कहरे tanning होती कैसे है, bond मन जाते हैं, collagen fiber के बीच में, जो hide हो पाई जाते हैं, which impart resistance, जिसकी वज़े से resistance to water, leather cover, पानी का, heat का, और abrasion, घरसन का, कोई असर नहीं होता, bond मन जाते हो hard हो जाता है, है ना, है ना, जैसे कि कच्चा अंडालो, गिरा तो फूट जाएगा, उबलाव अंडालो, गिराओ, तो फूटेगा नहीं, पेचक थोड़ा बच जाएगा, असर होगा, लेकिन फूट नहीं जाएगा बिल्कुल भी, ठीक है ना, तो वैसे ही, ये tanning हुई कैसे, ये tanning हो गई है, कॉलेगन फाइबर्स थे जो, अगर पढ़ रहे हो, क्या कहते हैं, तो वहाँ पर कॉलेगन फाइबर के जिकर आया होगा, ठीक है, वो क्या कर लेते हैं, उनके बीटें बॉन्ड बन जाते हैं, ये तो capability है इनकी, बॉन्ड बनाने की, इस capability of tanning to combine with macromolecules, explain, ये explain करता है, वाइ, ये perspirate कर देते हैं, cellulose को, pectin को और protein को, क्यों बॉन्ड बनाने की जो इनकी छमता है, इसकी वज़े से ही, ये cellulose, pectin और proteins को precipitate कर देते हैं, perspirate कर देते हैं, लिक्वीड का solid में convert हो जाना, अच्छा, अब यहाँ पर एक बात, लिक्वीड का solid में convert हो जाना, ठीक है, लिक्वीड का solid में convert हो जाना, एक question आता है, कि, एक के अंदर जो liquid था, boil हुआ तो वो liquid कहां चला गया, ठीक है, एक सवाल यहां से, create करते हैं हम लोग, चलो, last lecture मेंने एक सवाल पूचा था, कि अगर minus 40 degree centigrade में, जो लोग रहते हैं, वो लोग कपड़ कैसे सुखाते हैं, तो कुछ लोग एक बच्चे का answer आया, सर्फ फ्रीज में सुखाते हैं, फ्रीज में नहीं सुखाते हैं, minus 40 degree मतला समझ रहे हैं, कपड़ धुलो, और ऐसे बाहर डाल दो तुम, कपड़े में जितना भी पानी होगा, वो जम जाएगा, उसके बाद कपड़ा उतारो, जटक दो, वो सारा पानी बरफ के तौर पर, जो छीटे लग करके क्या हो जाता है, अलग हो जाता है, बाहर डालते हैं, अलग है, एग के अंदर का पानी कहां चला गया उबलने के बाद, वो पानी चला कहां गया, ठीक है, खिलियर है, चलो, कमेंट करना अगर किसी को इसका अंसर पता है, तो, चलो, आगया आते हैं, क्योंकि यहां पर यह सेम चीज हो रही हैं, टार्टनेस्ट की जो प्रपर्टी है, बाई प्रेस्पिरेटिंग दा ग्लाइकोपोर्टिन कंटेंडिन सलाइवा, ठीक है, टैनिन मेक दा लेटर लूज इस लुब्रिकेशन प्रपर्टी, ठीक है, इस पार्ट को छोड़ देना, पर और classify कर दिया, टू टैनिन और सूडर टैनिन, हाई मॉलिक्टलर वेट, लो मॉलिक्टलर वेट, टू टैनिन फर्दर पिन पार्ट में तोड़े गए हं, hybridLysable टैनिन, condensed टैनिन और complex टैनिन, तो इस टाइब से हम लोगों ने इनकी क्या कर रखी है, क्लासिफाइब कर रखा है औरेंस के बात करें तो फैमिली ऐने कहा तो कुछ याद करें लो बैसिक फैमिली ठीक है ना अइसरेसी एक्टिनीडेसी एना कार्डियेसी बिकसा सी बर्सिरेसी ठीक है यह फैमिलीज है जो तुम लोग क्या करने है लर्ण कर ले नहीं चार पाँच जो कॉमन हो सब में उनको पक्के से याद कर ले ना एक वह थोड़ा से नजर डालना सब में कौन कॉमन है किलियर है डिश्ट्यूशन जैसे मैं हमेसा बोलता आया हूं ठीक है ना बार्क वॉड लीव बड़ इस्टैम फ्रूट सीट्स रूट एंड प्लांट प्लांट गल्स पता ना जो जानेदार चीज़े से पढ़ आती प्लांट के अंदर भूल गए मेरे खालते याद है पढ़ा चुका हूं गल्स अब देखते हैं कि कहां पर होने से क्या काम हो रहा है यह नॉन वुड होता है प्लांट का नॉन वुडी पार्ट जहां वुड नहीं पाए जाता है जैसे कि सेकेंडिज आइलम एंड फ्लोएम हाट वुड ऑफ कॉनिफर यहां पर काम क्या करते हैं सपोर्ट और रेगुलेट दा ग्रोफ आफ टीशू टीशू ग्रोफ में हेल्प कर रहे हैं पस ठीक है और काफी स्टॉंग बनाते हैं उसको वुड को फिर अगर हम बात करें बड की ठीक है तो बड की बात करें तो आउटर पार्ट ऑफ बड होता है कली होता है उसको फ्रीज होने से बचाता है यह लीव की बात करें तो एपिडर्मी से पाए जाएगा यह उपर अली छ लातोई कोई खुर करेगा तो यह lieutenant इसको वहाँ पर रुखने है नहीं देगा तो यह जश्ट मैं reaching कहां पर और क्या काम करें और मैंने बताया इनका काम क्या साइत कुछ यहां पर यह मिल भधशा तो मैंने यह तमक mira को दे दिए हैं वदरवाइज डिस्ट्रिविशन में हाथ तुमको पता ही है कहां कहां पर यह पाई जाएंगे के लिए रहे बादे हैं चले आगे तो यहां थोड़ा समको समझना पड़ेगा क्या है इसका टैनिस और अलकॉल एथर और अशिटोन ठीक है ना अशिटोन और वाटर का इसमाल ज्यादा किया जाता है अब्तिमल उड़ा अक्टेन फ्राप्टेन फ्रेस टीसू और फ्रीज ड्राइट टीसू दो को बहुत ला टर्म आ गया जो कल्वे ने बहुत था है फ्रीज ड्राइट फ्रीज ड्राइट का मतलब ठंडा करके उसके अंदर का सारा liquid निकाल दिया है, कपड़े के अंदर का थंडा किया, हमने जमा दिया, जो उसके अंदर liquid सा वो जाड दिया, ठीक है, that is called freeze-dried, थंडा करके, जमा करके सुखा देना, ठीक है, optimal yield are not obtained from dried tissue, अगर कोई सूख गया, धूप में पड़ा-पड़ा सूख गया, त अब जब extraction हो चुका है, तो जब हम acetone जो डाला तो इसको हटाएंगे, after eliminating acetone जैसके distillation में, the pigment and lipids are removed from the aqua solution by solvent extraction, जो pigments और lipids होते हैं, pigments पता है ना, बता चुका हो मैं, जो color elements होते हैं, pigments and lipids are removed from the aqua solution by solvent extraction, जो solvent extraction का तरीका होता है, उसकी help से हम लोग pigment और lipid को हटा देते हैं, ethyl acetate extraction of the aqua solution separates the dimeric proanthosyanidins and most of galantoins, इसकी help से हम लोग इसको और इसको remove कर देते हैं, proanthosyanidins and galantins, ठीक है, polymeric proanthosyanidins and high molecular weight galantoins remains in the aqua solution phase, वो aqua solution में रह जाता है, अब उसके बाद, to obtain pure compound, हमको जब pure compound लेना है, तो हम लोग क्या करते हैं ultimately, वो ही chromatographic technique है हमारे पास, ठीक है, followed by reverse face chromatography, उसके बाद हम लोग क्या follow करते हैं, chromatography की बाद, reverse face chromatography का apply करते हैं, और हमको क्या करते हैं, pure compound हमको मिल जाता है, तो यह कुछ उपर की basic basic बात है, यहाँ पर तुम लोग जर्नल भी लगा सकते हो कि हाँ, इसकी help से कर रहे हैं, हम लोगों ने solvent निकाल लिया है, इन चीज़ों को remove कर दिया है, यह सब चीज़ों जो थी, और जो part बज़ गया finally, उसको हमने chromatography करके pure कर लिया, clear है, आगे आते हैं, now identification test, तो यहाँ पर भी कही सारे test हैं हमारे पास, जैसे कि gelatin test, इसके कर हम बात करें, ठीक है, to a solution of tannin, tannin में हम लोगों क्या करेंगे, echo solution of 1% gelatin, ठीक है, and 10% sodium chloride are added, tannin लेंगे, gelatin ले लिया, 10% sodium chloride ले लिया, ठीक है, a white buff colored presbytate, एक presbytate बनके आएगा, जो कि एकदम सफेद कलर रगा, buff है ना, धुंदला ट्राइप का एकदम बादल नुआ, बनके आजाएगा, ये confirm करता है, presence of tannin, clear है, gold bitter skin test, पहले discuss कर चुके हम लोग, ठीक है ना, तो यहाँ पर क्या आता हमारे पास, अब brown or black color आयाता है, फिर देख लेते इसको, a small piece of gold bitter skin, ये बता चुका हूँ मैं, आतों की उपर की छाल होती है, membrane prepared from the intestine of an ox, दे तुम लोगोंने, बर्फी वगरा लेते हो, तुम लोग, लेते हो कर नहीं लेते हो, अच्छी वाली बर्फी, है ना, कौनसी एक आती है, क्या नाम है उसका, काजू, काजू कर के नाम है ना, कुछ, क्या नाम है, खेर, उसके उपर, चांदी की परत होती है, ठीक है, अब ज तो इस जो आथ की जो उपर वाली खाल से एक लेयर नुमाज चीज बना जाती है इनके बीच में चांदी के तुकड़े रख करके पीटा जाता है याने कि जानवर के अंस से ही वो चांदी को पीट मीट के पतला किया जाता है ठीक है तो पता कर मैं इसके बारे में तो तुम ल है वो चीज़ है करके कि जी स्कीन होती है फॉइल बनती हो भी ऐसी बनती है ठीक है चला आगया आते हैं अब क्या है इस सोग दिन 2% हैड़ोग्लोरिक आसीड रिस्ट बिद डिश्टिल वाटर एंड प्लेश्ट इना सॉलूशन ऑफ टैनिन फॉर फाइब मिनेट दा इसकी इसको धूल देंगे विद डिश्टिल वाटर एंड कैप 1% सॉलूशन ओफ फैरस सलफ़ेड ब्राउन ब्लैक कलर इज प्रडूश्ट वाटर इसकी डूट प्रिजैंस ऑफ टैनिन की प्रिजैंस की वाइश से अब मैंने क्या बताया किसको तुम लोग क्या करोगे क्या करोगे स्मॉल पीस ऑफ गोल्ड बिटर इस सोग इन 2 परसेंट है डिश्टिल वाटर दूलने के बार प्लेश दिन सॉलूशन ओफ टैनिन है ना इसको लिया किस से धुला है डिश्टिल दूल दिया इसको फिर किसमें डाल दिया टैनिन वाले बीकर में डाल दिया तो step by step में लिख लोगे discuss कर चुका है पहले भी आगे आते हैं यह याद ना रहे ना तो देखो क्या करना मैं फिर बता रहा हूँ टैनिन लिया ठीक है एंड sodium acid phosphate टैनिन प्लस अब टैनिन कहां से लिया सेंपल लिख दो यहां पर टैनिन कहां से लिया सेंपल से ले लिया और ठीक है इस heated and cool and filter इसको क्या कर लिया heat cool filter ठीक है और 2% solution of phenazone is added then मत लिखो उसको phenazone add है ना percentage ना यहाद हो तो मत लिखो मैंने क्या का लकीर का फकीर नहीं बन जाना है हमको वो चीज़ करनी कि at least teacher को पता चले कि हमको आता है ठीक है यह नहीं कि एक दम exact आता है हमें पता है exact नहीं पता कोई बात नहीं exact याद हो जाए और इच्छी बात है फिर क्या आ जाएगा अब बलकी colored precipitate is formed यहाँ पर क्या आ जाएगा colored precipitate आ जाएगा बात समझ महारी है तो ऐसे लिख लो मत लिखो 10 ml 2% याद हो निची यह बात है हमें के लिए बातें चलें आगे नौ मैजिस्टिक टैस्ट इसे क्या टैस्ट भी कहते हैं मैजिस्टिक को प्लांट के डाल देंगे सुखा लेंगे नियर बर्नर एंड मॉइस्टेन विद कंसेंट्रेट हाइड्र क्लोरिक एसे फिर उसके ओपर हलकी असा छुड़क देंगे क्या एसल नम कर दिया उसे और वार्मिंग नियर फ्रेम अब उसको फ्लेम के पास जाकर करें जब गरम करेंगे दा मैजिस्टिक वोड टन्स पिंक ये गुलावियम बदल जाएगी और रेड डियू तो दो फॉर्मेशन ओ फुलोरो ग्लिसी नॉल जो कि क्या करता है प्रूफ देता है कि हाँ पर टैनिन मौजूद है किलियर है एक लास्ट है टेस्ट विद फैरी क्लोराइड तू दा सॉलूशन ऑफ टै बात है ओके हैडिंग तो इस टाइप की हैडिंग इसके अंदर है कि लियर है आट अब तो यह तो यादी होंगी सारी है ना सिंपल हो गया एक्टिविटी है ठीक है अब पर्मोट रैपिड हीलिंग हील मतलब ठीक करना चोट अगर लगए तो ठीक करें जल्दी फॉर्मिशन ऑफ न्यू टीसु है ना जितना चोट लगई वालों गड़ा हो गया चोट लगके उतर गया है उसमें जितने जल्दी सेस की वैसे गला लग जाता है as well as inflammation of gums gums में अगर inflammation आ गई है gums लाल पड़ गई है चाले पड़ रहे हैं अब गम्स में internally tannins are administered in case of diarrhea diarrhea में intestinal cataract and in case of heavy metal poisoning as antidote अगर heavy metal किसी ने खा लिया है लिक्विडियों तो पी लिया है तो उसके antidote के तोर पे इस्तमाल होता है इन recent year these compounds have demonstrated their antiviral activity जल्दी कुछ ही हाल के सालों में इनकी antiviral activity भी पता चली है for treatment of viral disease including AIDS AIDS में भी अभी यह help कर रहा है pharmaceutical application जैसे मैं बताया है सब कुछ है medicinal ही हो गया एक्स्टेंजन हम्रेट हेमोस्टेटिक एंटिडारियल एंटिडोट ठीक है लैब में region for detection of protein alkaloid heavy metals ठीक है detect करता है कि इसा यह सब कीज़ें मौझूद है ओके टैनिस हार यूज अर्यूज अर्यूज इंडाइंग डाइंग वगरा इंडेस्ट्री में इस्तमाल आ रहा है manufacturing of ink sizing paper paper को size करने के लिए and silk and for printing fabrics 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 इसमें color बगरा जो लगता है उसमें भी इसका इस्तमाल हो रहा है they are widely used in leather industry leather का तो मैंने बताया था study concept है वहां पर भी इसका इस्तमाल हो रहा है conversion of hide into leather the process being known as tanning इसी को हमनों tanning कहते हैं tanning are also used for clarifying beer and wine beer and wine को chemically clear करने के लिए help हो रही है photographic में इसका इस्तमाल हो रहा है as a coagulant in rubber rubber को coagulate करके hard कर दिया जैसे की जो एक था हमारा liquid से tough हो गया था clear है tanning are used for the manufacture of calic acid and pyrogolol तो यह सारे इसके pharmaceutical के industry में इसके use हैं तो यह अलग से याद कर सकते हो इनको clear है तो यह हमारे पास lecture जो था tanning का खतम होता है इस chapter का एक topic और बचा हुआ है ठीक है कोशिश करूंगा उसको में आज ही cover करा दे तो फिर